हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं सैमसंग का अभी का सबसे premium smartphone Samsung Galaxy Flip 5, जो, जो दोस्तों लेटेस्ट लॉन्च करा है सैमसंग ने इंडिया के अंदर। इस वीडियो में मैं इसकी unboxing करके आपको दिखाऊंगा इसके अंदर आपको कैसे फीचर्स मिलते हैं और आपको इतना प्रीमियम, इतना महंगा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। देखते हैं दोस्तों flip 5 जो है कैसा है और आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। चलिए देखते हैं सबसे पहले unboxing करके आपको बॉक्स के कंटेंट्स क्या क्या मिलते हैं।
तो ये है दोस्तों हमारा Galaxy Z Flip 5 जो लेटेस्ट लॉन्च हुआ है सैमसंग की तरफ से, और इसका जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलता है। मतलब 1 लाख रुपए का आपको ये मिलता है फ्लिपकार्ट पर। तो दोस्तों 1 लाख रुपए, 1 लाख रुपीज़ में इसमें आपको जो है कैसे फीचर्स मिलते हैं, बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या कंटेंट्स दिए गए हैं, जल्दी से उसके बारे में जान लेते हैं। तो बॉक्स तो इसका आपको जो कुछ इस तरीके से ब्लैक कलर में काफ़ी स्लिम मिलता है, और दोस्तों पीछे की तरफ ये सारी स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं। बॉक्स पे रेट वैसे 1,03,000 का है, लेकिन दोस्तों ये आपको मिल जाएगा 1 लाख का ही। तो कुछ इस तरीके से जो है अनबॉक्स करते ही सबसे पहले जो है ऊपर की तरफ एक मिनी बॉक्स दिया गया है। काफ़ी छोटा सा आपको हल्का सा बॉक्स मिलता है, ऐसा लगता है कि इसमें फ़ोन है भी या नहीं, क्योंकि पैकिंग है कुछ इस तरीके से आपको काफ़ी डिफरेंट मिलती है। तो दोस्तों मिनी बॉक्स के अंदर सबसे पहले जो है आपको एक सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है, कुछ यूज़र मैनुअल है और एक type C to type C cable दी गई है, बाकी और कुछ नहीं है बॉक्स में फ़ोन के अलावा। तो चार्जर वार्जर तो आपको देखने को नहीं मिलता। अनरैप कर लेते हैं दोस्तों हमारे Z Flip 5 को। तो कुछ इस तरीके से जो इसका आपको पैटर्न मिलता है, ग्लास फिनिश में इसके अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है जो बहुत ज़्यादा कमाल का लगता है। लाइट टाइप का कलर कुछ इस तरीके से आपको दोस्तों नीचे की तरफ पैटर्न में आपको देखने को मिलता है। बाकी दूसरी साइड्स तो आपको जो है डिस्प्ले देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको दो कैमरे दिए गए हैं फ्लैश लाइट के साथ। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको जो कॉम्पैक्टनेस मिलती है वो तो अल्ट्रा लेवल है बिल्कुल, इससे ज़्यादा क्या ही कॉम्पैक्ट कोई फ़ोन होगा दोस्तों, क्योंकि जब ये फोल्ड हो जाता है तो बिल्कुल ही इतना छोटा हो जाता है जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो ये चीज़ तो इसके अंदर आपको जो है काफ़ी कमाल की मिलती है। साइड से जो दोस्तों आपको फ्रेम की क्वालिटी इसके अंदर दी गई है वो भी आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। बाकी चलिए इसको ऑन करते हैं, देखते हैं डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको कैसी दी गई है, कलर्स वगैरह आपको कैसे मिलते हैं और एक्सपीरियंस जो है दोस्तों रियल लाइफ के अंदर इसको यूज़ करने का कैसा होता है। इसके अंदर आपको जो क्रीज टाइप की देखने को मिलती है डिस्प्ले में जब ये फोल्ड हो जाता है तो वो पहले से कितनी इंप्रूव है Z Flip 5 के 4 के कंपैरिजन में, तो उसको भी अभी हम कंपेयर करेंगे। बाकी इसके अंदर आपको जो दोस्तों डिस्प्ले दी गई है वो मिलती है 6.7 इंचेस की। अंदर वाली डिस्प्ले का जो साइज़ है दोस्तों 6.5 इंच से और ज़्यादा ही आपको मिलता है, तो काफ़ी लंबा सा ये फ़ोन जो है ये फील होता है। बाकी दोस्तों एक्सपीरियंस जो है इसको यूज़ करने का वो तो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है, तो एक्सपीरियंस आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की इसके अंदर आपको दी गई है, डायनेमिक डिस्प्ले दी गई है। इस फोन के अंदर आपको जो बाहर की साइज़ में डिस्प्ले मिलती है उसकी क्वालिटी कैसी है, इसके अंदर आपको साइज़ मिलता है दोस्तों बाहर की डिस्प्ले का 3.4 इंचेस के आसपास, तो 3.5 इंच के आसपास इसके अंदर आपको डिस्प्ले दी गई है और एक्सपीरियंस कुछ इस तरीके से आपको मिल जाता है। मल्टीपल विंडोज़ जो है कुछ इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं स्लाइड करके। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको जो अंदर से डिस्प्ले दी गई है इसकी जो बड़ी डिस्प्ले आपको मिलती है अनफ्लिप करने के बाद दोस्तों वो तो आपको क्वालिटी में और भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। बाकी इसके अंदर आपको जो है पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन मिलता है। इस फ़ोन के अंदर जो सबसे मेन चीज़ है दोस्तों ये यही है कि इसके अंदर फ्लिप होने के बाद जो एक्सपीरियंस आपको मिलता है वो कैसा है।
बाकी flip 5 के अंदर जो दोस्तों आप देखेंगे इसकी क्रीज जो है, तो मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, वाइट कलर के जो है इसमें डायलर मैंने ओपन कर दिया ताकि आपको और अंदाज़ा हो जाए। तो यहाँ पे लाइट का जो है आप रिफ्लेक्शन देखिए, यहाँ पे आपको क्रीज जो है अलग से ही फील हो जाएगी कुछ इस तरीके से। तो बिल्कुल ही फ्लैट टाइप की तो आपको देखने को नहीं मिलती डिस्प्ले, यहाँ पे आपको हल्का सा क्रीज तो फील होता ही है। और इसके डिस्प्ले को जब आप यूज़ करते हैं ना flip 5 की, तो थोड़ा सा आपको जो है जैसा आप टच करते हैं तो आपको ये पन्नी टाइप की जो फील होती है, मतलब हार्ड जो है वैसे टच जो है फील नहीं होता। तो कुछ इस तरीके से पैटर्न है जब ये जो है फ्लिप भी हो जाती है। बाकी इसमें इंप्रूवमेंट पहले से ये हो गई कि साइडों से जो है अब दोस्तों जब आप इसको फ्लिप कर देते हैं, प्रॉपर जो है बंद कर देते हैं, तो यहाँ पे आपको जो है कुछ मतलब खुला हुआ पार्ट जो है देखने को नहीं मिलता। पहले तो आर पार देख सकते थे, इतना जो है आपको पहले से जो है इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है। तो ये पूरी तरह जो है चिपक जाता है बिल्कुल, तो फोल्ड तो ये जो है कम्प्लीटली हो जाता है। बाकी दोस्तों यहाँ पे आपको वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन दिया गया है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको साइड में ही मिलता है। बाकी दोस्तों ये जो क्रीज है इससे जो है एक्सपीरियंस थोड़ा सा तो नॉर्मल हो ही जाता है, मतलब ये चीज़ ऐसी है जो मतलब थोड़ा सा जो है फ़ोन को यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है उसमें थोड़ा सा मुझे दिक्कत लगी। अगर ये बिल्कुल फ्लैट हो जाए, मतलब ऐसी जो है जितनी कम से कम हो जाए तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि पैसे भी जो है ज़्यादा ही खर्च करता है आदमी 1 लाख रुपए। तो कुछ इस तरीके से जो है ये चीज़ आप जब आप इस फ़ोन को ख़रीदते हैं तो आपको ये चीज़ काफ़ी नोटिसेबल लगेगी, आप नोटिस करेंगे इस चीज़ को। यहाँ पे जो ये क्रीज़ है तो ये तो आती ही आती है। बाकी इसके अंदर आपको ट्वेल्व एम पी का मेन कैमरा दिया गया है, परफॉर्मेंस आपको कैमरे की बहुत बढ़िया मिलती है। इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर दिया गया है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। इसके अंदर दोस्तों आपको 1 लाख में मिलती है आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल स्टोरेज। तो इसके अंदर आपको एट जी बी रैम दी गई है, to fifty six G B इसके अंदर आपको जो है स्टोरेज मिल जाती है दोस्तों। तो इतनी आपको रैम और स्टोरेज दी गई है। बाकी एंड्रॉइड का कौन सा वर्जन इसके अंदर आपको मिलता है, वन you आई का इसके अंदर आपको 5.1.1 मिल जाता है। और दोस्तों इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का 13 वर्जन दिया गया है, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। और इसके अंदर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है वो भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है दोस्तों। चलिए मैं इसको रीस्टार्ट करता हूँ, देखते हैं इसके अंदर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है वो कैसी मिलती है। तो परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। इसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन एट जेन टू प्रोसेसर दिया गया है, तो परफॉर्मेंस आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगी। सैमसंग के फ़ोन्स के अंदर आपको जो है वैसे अगर आप बजट में लेते हैं तो दोस्तों आपको जो है शिकायत होती है परफॉर्मेंस को लेकर, तो ये चीज़ इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती क्योंकि प्रोसेसर इतना बढ़िया दिया गया है आपको फ्लैगशिप लेवल का। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको जो बैटरी दी गई है वो मिलती है सैंतीस सौ एम एच की, तो एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा, तो वो चीज़ तो आपको नॉर्मली मिलती है क्योंकि इसका जो है दोस्तों कुछ इस तरीके से पैटर्न मिल जाता है फ्लिप वाला, तो आपको बैटरी इसके अंदर आपको थोड़ी सी डाउन ही दी गई है। बाकी एक दिन का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा। अगर आपको बैटरी बैकअप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो इस बजट के अंदर आपको दोस्तों और दूसरे स्मार्टफोन्स भी मिल जाते हैं, तो आप जो है दूसरों के लिए भी जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको दिया गया है। फ्रंट कैमरा इसके अंदर आपको टेन एम पी का मिलता है दोस्तों। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं सैमसंग के गैलेक्सी Flip 5 के अंदर 1 लाख में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इसको ख़रीदना चाहिए या नहीं ख़रीदना चाहिए। तो इस फ़ोन के अंदर आपको जो दोस्तों आपको कुछ चीज़ें मिलती हैं वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक ही हैं। तो सबसे बड़ा बेनिफिट तो यही है, अगर आपको कॉम्पैक्ट फ़ोन लेना है, मतलब आपको फील ही ना हो कि मतलब कोई मैं फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ, हाथ में पॉकेट में कोई फ़ोन पड़ा हुआ है, तो ये खूबी तो इसके अंदर आपको बहुत ही बढ़िया मिलती है। Flip Phone आपको मिल जाता है। और दोस्तों पहले से जो है इसके अंदर आपको इंप्रूवमेंट ये तो देखने को मिलती है कि पूरी तरह जो है फ्लिप होने के बाद ये चिपक जाता है बिल्कुल। तो यहाँ पे आपको जो है गैप टाइप का देखने को नहीं मिलता। पहले जो है यहाँ पे हिंज में आपको गैप देखने को मिलता था, आर पार देखने को मिल जाता था। और डिस्प्ले का साइज़ जो है पहले से इंप्रूव हो गया, तो बड़ी डिस्प्ले आपको और बाहर की साइड से देखने को मिल जाती है, तो उससे भी आपका एक्सपीरियंस जो है काफ़ी इन्हेंस हो जाएगा। बिल्ड क्वालिटी इसके आपको जो है ठीक ठाक मिलती है, बाकी आपको केयर से तो यूज़ करना ही पड़ेगा। दोनों साइड ही डिस्प्ले चाहे खुला गिरे या फिर बंद होने के बाद, दोनों बारी जो है गिरने के चांसेस जो है काफ़ी ज़्यादा हैं, तो केयर से आप इसको यूज़ करिएगा तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस को लेकर कोई शिकायत नहीं होगी, परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है, कैमरा बहुत बढ़िया मिल जाता है, डिस्प्ले की क्वालिटी आपको बहुत ही कमाल की मिल जाती है, कलर्स वगैरह बहुत बढ़िया है। और दोस्तों आपको जो है काफ़ी कॉम्पैक्ट भी ये मिल जाता है। बस जो चीज़ें मुझे थोड़ी सी इसके अंदर डाउन लगी, एक तो बैटरी जो है इसके अंदर आपको थोड़ी सी नॉर्मली देखने को मिलती है, तो बैटरी बैकअप के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों ये आपको नॉर्मल मिल जाता है। बाकी चार्जर तो बॉक्स के अंदर है ही नहीं, तो आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा। और तीसरी चीज़ जो आपको थोड़ी सी क्रीज टाइप की देखने को मिलती है डिस्प्ले में, तो वो एक्सपीरियंस को थोड़ा सा कहीं ना कहीं आपको ये जो है फील तो होगी होगी कि यार ये क्रीज ना होती तो और बढ़िया ही हो जाता। तो वो चीज़ अगर और इंप्रूव हो जाए तो और ज़्यादा कमाल का हो जाएगा ये फ़ोन, अगर आपको जो है दोस्तों Flip Phone पसंद है। बाकी थोड़ा सा आपको जो ये क्रीज फील होने ही वाली है, तो ये आपको पहले से डाउन तो देखने को मिलती है लेकिन अभी भी है। तो कुछ इस तरीके से जो है दोस्तों अगर आप इस फ़ोन को ख़रीदें तो आप इस चीज़ का ज़रूर से ख्याल रखिएगा। बाकी ओवरऑल जो फीचर्स हैं इसके अंदर आपको क्वालिटी वाइज वो तो आपको बिल्कुल टॉप नॉच मिल जाते हैं। तो इसकी क्रीज से आपका काम चल जाएगा। बैटरी आपको जो है बैटरी के साथ आप एडजस्ट कर सकते हैं, इसी के साथ चार्जर जो है आप अलग से ख़रीद सकते हैं, तो आप जो इसको 1 लाख में ख़रीद सकते हैं। आपको ये कैसा लगा कैसे नहीं कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
तो ये सारी खूबियां कमी आपको मिलती हैं दोस्तों सैमसंग के लेटेस्ट Flip 5 के अंदर। अब आपको ये कैसा लगा कैसा नहीं नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करिएगा। अगर आपको इसका कंपेरिजन देखना है किसी और अपने फोन के साथ अपनी पसंद के, तो वो चीज भी कमेंट कर दिएगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी पसंद की वीडियो जल्दी लेकर आने की। चलिए मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।